आग्रा में जहां एक तरफ गर्मी का प्रकोप लगातार जारी है वहीं दूसरी तरफ अनिस्थानों पर आग लगनी की घटनाएं भी सामने आ रही हैं आग्रा के थाना सदर छेतर के आग्रा केंट रोड पर इस्थित एक मंदिर के पुजारी की कुटिया में दुपहर को अचानक आग लगई आग इतनी भयंकर थी की पुजारी की कुटिया कुछी देर में जल कर राख हो गई मौकी पर मौजुद दो पत्रकार अरपित और मदन ने पानी डाल कर किसी तरह से आग पर काबू पाने की कोशिश की मंदिर में कई सालों से पुजारी राजेश पुजा पाठ करते हैं बगल में अपनी एक कुटिया बना कर रहते शुक्रुबार दुपहर में उनकी कुटिया में आग लग गई कुटिया में रखा सभी सामान जिसमें दो गैस लेंटर और अन्यघरेलू सामान जल गया कुटिया में जिस समय आग लगी पुजारी वहां मौजूद नहीं थे वहीं मौकी से गुजर रहे पत्रकार अरपित और मदन मोहन ने किसी तरह आग पर पानी डाल कर काबू पाया लेकिन उससे पहले कुटिया पूरी तरह से जल गई थी